जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे CG Resettlement चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Exservicemen भाइयों के लिए तीन नई गवर्नमेंट जॉब्स के बारे में। इन जॉब्स की डिटेल्स आपको हमारे एंड्रॉइड ऐप में मिल जाएगी, जिसका नाम है CG Resettlement. ऐप का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे पहली job high court of Haryana and Punjab की तरफ से निकल के आ रही है। ये जॉब दोस्तों क्लर्क पोस्ट के लिए है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ये गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको गवर्नमेंट के रूल के अनुसार सैलरी दी जाएगी। यहाँ पे दोस्तों टोटल 157 वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से दोस्तों 20 वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। ये जॉब दोस्तों चंडीगढ़ स्टेट के लिए है और एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो मैक्सिमम एज 30 ईयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा Exservicemen भाइयों के लिए। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 17 मार्च 2023 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएशन की रिक्वायरमेंट बताई गई है और एप्लीकेशन फ़ी में यहाँ पे सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है। दोस्तों इस जॉब के लिए आप हरियाणा एंड पंजाब स्टेट से ही अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए, ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होगी, उसी के साथ मेन रिटन एग्जामिनेशन और टाइपिंग टेस्ट एंड इंटरव्यू के बेस पे होगा। एग्जामिनेशन डिटेल्स में दोस्तों अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो आपकी होने वाली है उसके लिए टोटल 200 क्वेश्चंस होंगे, 2 आवर्स की ड्यूरेशन होगी और सब्जेक्ट्स में यहाँ पे general knowledge, numerical ability, general English, reasoning, clerical aptitude, general intelligence and general awareness ये सब्जेक्ट होंगे। उसके बाद दोस्तों आपकी जो मेन रिटन एग्जामिनेशन होने वाली है उसके लिए टोटल 300 मार्क्स होंगे, 3 आवर्स की ड्यूरेशन होगी इस एग्जामिनेशन के लिए और सब्जेक्ट्स में English composition, general knowledge, precise writing in Hindi या फिर पंजाबी ये सब्जेक्ट्स होंगे। उसी के साथ दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस लिंक के माध्यम से आप क्वालिफिकेशन एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की इन्फॉर्मेशन देख सकते हो। उसी के साथ दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं दूसरी जॉब की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे दूसरी job district health and family welfare society की तरफ से निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों district quality manager, laboratory technician, staff nurse, ANM and pharmacist post के लिए है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ये गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको 11,000 से लेकर 16,000 रुपीज़ पर मंथ की सैलरी दी जाएगी। ये जॉब दोस्तों हरियाणा स्टेट के लिए है और यहाँ पे टोटल 112 वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से दोस्तों 33 वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो मैक्सिमम एज 42 ईयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा Exservicemen भाइयों के लिए।
इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 31 मार्च 2023 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में क्वालिटी मैनेजर के लिए एमबीबीएस, लैब टेक्नीशियन के लिए BSc in lab, staff nurse के लिए बीएससी इन नर्सिंग और फार्मासिस्ट पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास विथ साइंस की रिक्वायरमेंट बताई गई है। एप्लीकेशन फ़ी में दोस्तों यहाँ पे जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स को थाउजेंड रुपीज़ और एस सी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ी पे करनी होगी। दोस्तों इस जॉब के लिए आप हरियाणा स्टेट से ही अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए, ये रिटन एग्जाम, उसी के साथ interview, document verification and medical examination के बेस पे होगा। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पे नीचे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी दिया हुआ है पोस्ट वाइज। तो जिन जिन पोस्ट के लिए जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है वो आप यहाँ पे नीचे पढ़ सकते हो। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पे नीचे पोस्ट वाइज रिजर्वेशन भी दिया हुआ है Exservicemen भाइयों के लिए। डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी मैनेजर के लिए एक पोस्ट है, लैबोरेटरी टेक्नीशियंस के लिए तीन पोस्ट है, स्टाफ नर्स के लिए चौदह पोस्ट है, एएनएम के लिए चौदह पोस्ट है और फार्मासिस्ट के लिए एक पोस्ट है। उसी के साथ दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। साथ ही दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी हुई है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं तीसरी जॉब की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे तीसरी job Odisha subordinate staff selection commission की तरफ से निकल के आ रही है। ये जॉब दोस्तों junior assistant and panchayat executive officer के लिए है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों ये जॉब गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है। इस जॉब के लिए आपको 19,000 से लेकर 63,000 रुपीज पर मंथ की सैलरी दी जाएगी। ये जॉब दोस्तों उड़ीसा स्टेट के लिए है और यहाँ पे टोटल 3099 वैकेंसीज निकाली गई है। इसमें से दोस्तों 137 वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो मैक्सिमम एज 38 इयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा Exservicemen भाइयों के लिए। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 27 मार्च 2023 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में जूनियर असिस्टेंट के लिए ग्रेजुएट और पंचायत एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के लिए ट्वेल्थ पास आउट की रिक्वायरमेंट बताई गई है। एप्लीकेशन फ़ी में यहाँ पे दोस्तों Exservicemen भाइयों से कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं ली जाएगी। दोस्तों इस जॉब के लिए आपको उड़ीसा स्टेट से ही अप्लाई करना होगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए ये written test, practical skill test and document verification के बेस पे होगा।
एग्जाम डिटेल्स में दोस्तों अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो रिटन टेस्ट होने वाली है उसके लिए टोटल 180 क्वेश्चंस होंगे 180 मार्क्स के लिए थ्री आवर्स की ड्यूरेशन होगी और सब्जेक्ट्स में यहाँ पे English, Odia, mathematics, general knowledge and computer knowledge ये सब्जेक्ट्स होंगे। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पे प्रैक्टिकल स्किल टेस्ट भी आपकी होने वाली है, उसके लिए टोटल वन आवर की ड्यूरेशन होगी और यहाँ पे बेसिक कंप्यूटर स्किल्स के लिए 50 मार्क्स होंगे। दोस्तों यहाँ पे एग्जामिनेशन के लिए मई 2023 की टेंटेटिव डेट दी गई है। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पे नीचे पोस्ट वाइज रिजर्वेशन भी दिया हुआ है Exservicemen भाइयों के लिए। जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए 72 वैकेंसीज है और पंचायत एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के लिए 65 वैकेंसीज रिजर्व्ड है। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। साथ ही दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी हुई है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाओगे।
तो दोस्तों, ऐसी कई जॉब्स के बारे में रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि आपको Exservicemen से जुड़ी सारी जॉब और न्यूज़ की अपडेट्स रेगुलर बेसिस पे मिलती रहे। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।